लोगसभाद चुनावों में भारी बहुमत पाने के बाद नरेंद्र मोधी अगले कुछ दिनों में नई सरकार बनाने का दावा पेश करेंगे इस बीच उनके नई मंत्री मंडल में शामिल होने वाले चहरों को लेकर कयासों का दौर तेज हो गया है राजनीती गलियारों में चर्चा है कि पिये मोधी कुछ पुराने मंत्रियों की छुट्टी कर सकते हैं जबकि कुछ नई चहरों को मंत्री परिशद में शामिल कर सकते हैं वहीं उमीद जताय जा रही है कि युवाओं को मंत्री मंदल में ज्यादा तरजीह दी जाएगी जिनमें अनुराक ठाकुर, वरुन गांधी, डॉक्टर केपी यादव, चिराक पास्वान, रवी किशन को मंत्री बनाया जा सकता है सियासी गल्यारों में चर्चा ये भी है कि अमिच्या को घ्रे मंत्री बनाया जा सकता है जबकि राजनात सिंग को डिप्टी पीएम का पद दिया जा सकता है वहीं कॉंग्रेस अध्यक श्राहुल गांधी को करारी शिकस्त देने वाली केंदरी कपड़ा मंत्री इस्मृती इरानी का भी कद बढ़ाया जा सकता है साथी मुखतार अपबास नकवी का भी कद बढ़ सकता है झाले का भी कद दार अपार ह जा सकता है मुखताब मुजनका भी को कॉंग्र हो जो सकता है भी का राया जिए सकता है झाल झाल